ये दुनिया जूट से भरी हुई है मैं आपको एक मीठे जूट के बारें बताता हूँ जो लोग अकसर एक दूसरे से कहते हैं सुनिए चाय वाला कहते है हमने ये वड़ा अभी तला है मेडिकल शॉप वाला कहते है दवाई का नाम बस अलग है पर ये उससे बहतर है रियल एस्टेट बिजनेसमेन है वो कहता है कि जमीन के 10 फीट नीचे पानी है सर और बगल में रिंग रोड और आईटी पार्क है सर सबजी वाला कहता है ये सबजी हमने आज सुबा ही तोड़ी है सेल्समेन कहता है ये ओफर आज खत मोरा है सर बस का कंडेक्टर कहता है ये बस बीच में कहीं नहीं रोकेगी स्टूरेंट कहता है मम्मी आज शायद मेरे पेट में दर्द है दोस्त कहता है मैं पक्का तुझे पार्टी दूँगा पती पतनी से कहते हैं तुम खाना बहुत अच्छा बनाती हो पतनी पती से कहती है मैंने सोचा आप से पूछ लूँ और ये काम कर लूँ इस तरह हम बहुत सारे जूट बोलते हैं और उस जूट को सच साबित करने की कोशिश भी करते हैं लेकिन दोस्तों ये गलत है जूट जूट है चाहे वो कितना ही मधुर क्यों न हो चाहे लोग इससे खुश क्यों न हो रहे हो पर फिर भी जूट जूट ही है नीती बचन 12-22 में लिखा है जूट बोलने वाले होट से येहवा घिन करता है लेकिन जो सच्चाई से काम करते हैं उनसे वे खुश होता है येश्यों ने कहा मत्ती 5-37 में यदि तू हाँ चाहता है तो केवल हा कह और ना चाहता है तो ना क्योंकि इससे अधिक जो कुछ है वे शैतान से है तो दोस्तों क्यों ना आज से हम सच बोलना रम करें